एक बार फिर से आप सबका स्वागत है SINGH AUTO ZONE के नए एपिसोड में। दोस्तों, कमेंट में अक्सर पूछा जाता है कि भारत की सबसे बड़ी two wheeler manufacturing company Hero MotoCorp कब कोई electric vehicles, electric scooter, electric bike को लॉन्च करेगी। बीच बीच में अपडेट आते रहे हैं कि वो electric टू व्हीलर्स पर आर एंड डी उनकी चल रही है, बट अभी कोई कंफर्म डेट निकल कर नहीं आई कि कब तक वो किसी electric vehicle को लॉन्च करेंगे। तो आखिरकार एक गुड न्यूज़ निकल कर आई है, न्यू अपडेट है। दोस्तों, अपने Taiwan की जो कंपनी है GOGORO इलेक्ट्रिक स्कूटर और उसके जो battery swapping station है उसके बारे में जरूर सुना होगा। मैं इस पर पहले भी कई बार अपडेट दे चुका हूं। इन दोनों कंपनीज ने, हीरो मोटोकॉर्प और GOGORO ने मिलकर जो जॉइंट वेंचर किया है, पार्टनरशिप की है, और दोनों मिलकर भारत में इलेक्ट्रिक स्कूटर तो लॉन्च करेंगे और साथ में जो battery swapping station नेटवर्क है उसको भी इंडिया में डेवलप किया जाएगा। हीरो मोटोकॉर्प कहते हैं कि भारत में अभी जो electric vehicle चार्जिंग स्टेशन या जो चार्जिंग इंफ्रा है उसको डेवलप होने में कई साल लग जाएंगे। तो ऐसे में जो battery swapping station जो टेक्नोलॉजी है ये भारत को काफ़ी सूट करेगी, भारत के लिए बेस्ट रहेगी। GOGORO जो कि 2011 में Taiwan में जिसको इस्टेब्लिश किया गया था, तकरीबन 2000 से ज़्यादा battery swapping station है पूरे Taiwan में और तकरीबन हर रोज़ तकरीबन ढाई से तीन लाख तक जो स्वैप है इन बैटरीज के होते हैं। हीरो मोटोकॉर्प से पहले यामाहा और सुजुकी ने भी इस टेक्नोलॉजी में इंटरेस्ट दिखाया था। हीरो मोटोकॉर्प के चेयरमैन मिस्टर पवन मुंजल, उन्होंने कहा कि दोनों कंपनीज का जो गोल है वो सेम है, दोनों ही चाहते हैं कि भारत में स्मार्ट के साथ साथ अफोर्डेबल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लॉन्च किया जाए। दोस्तों, battery swapping station technology का सबसे बड़ा बेनिफिट यही है कि आपको कोई भी electric vehicle खरीदो, चाहे वो two wheeler, three wheeler, even electric car भी खरीदो, आप उसको विदाउट बैटरी खरीद सकते हो। तो ऐसे में जो इनिशियल कॉस्ट है वो बहुत कम हो जाती है। हम सब जानते हैं कि 50% तक इन लिथियम आयन बैटरीज का कॉस्ट रहती है एक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में। तो ऐसे में आपको 50% यानी कि आधे रेट पर वो व्हीकल मिल जाएगा। आपको जो बैटरी इस्तेमाल करनी है वो इन स्वैप स्टेशन से इस्तेमाल करनी है और हर बार आप वहाँ चार्ज कर सकते हो। दो से तीन मिनट के बीच उसको चेंज किया जा सकता है। आप डिस्चार्ज बैटरी देकर चार्ज बैटरी उसमें डालकर अपने आगे रूट पर निकल सकते हो। उम्मीद है बहुत जल्द इसकी प्रोडक्शन भी स्टार्ट होगी। उम्मीद तो यही है कि जो हीरो मोटोकॉर्प का अपना जो प्लांट है उन्हीं में से किसी प्लांट पर इन इलेक्ट्रिक स्कूटर्स की प्रोडक्शन की जाएगी और बहुत जल्द भारत में लॉन्च किया जाएगा। ऑलरेडी पैन इंडिया नेटवर्क बना हुआ है तो डिस्ट्रीब्यूशन में भी कोई दिक्कत नहीं आने चाहिए। उम्मीद है कि दिवाली के आसपास ये अवेलेबल हो जाएगा भारत में।
दोस्तों, हीरो मोटोकॉर्प बेशक लेट है कोई electric vehicle को लॉन्च करने में, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो कुछ भी नहीं कर रहा है। ऑलरेडी शायद आपको पता होगा, लेकिन फिर भी मैं रिपीट करता हूं कि जो एथर एनर्जी में एक बड़ा शेयर तकरीबन 35 परसेंट, thirty four point five, रफली 35% जो शेयर है वो हीरो मोटोकॉर्प का है। आज ही नहीं बल्कि 2016 से ये पूरा सपोर्ट करता रहा है एथर एनर्जी को। 2016 में 20 से 22 करोड़ तक इन्वेस्ट किया था, 2019 में 84 करोड़, फिर 2020 में 89 करोड़, अभी पिछले अभी हाल में ही कोई डी सीरीज की फंडिंग भी इन्होंने की है काफ़ी बड़े अमाउंट की। तो काफ़ी शुरू से ही सपोर्ट करता रहा है एथर एनर्जी को। तो थम्स अप है हीरो मोटोकॉर्प को, उम्मीद है बहुत जल्द इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च करेंगे भारत में। कोई नया अपडेट लॉन्च डेट से रिलेटेड कोई अपडेट निकल कर आएगा आपके साथ शेयर करूंगा सबसे पहले। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।